आप सभी आप सभी अच्छी होंगे मैं तो बिल्कुल अच्छी हूँ और आगई हूँ मैं फिर से आज एक न्यू ब्लॉग लेकर के और यह है अपने लिए कुछ टाइम निकालने का अपने को समझने का अपने को सही रखने का जब हम हेल्दी रहेंगे तो पुरा परिवार ह हमारा हेल्दी रहेगा हम उनकी देख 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 तभी कर सकते हैं जब हम खुद अपनी देख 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 ले उसके बाद तो पस वही कुछ टिप्स है जो मैं आप लोगे साथ से यर करूंगी जब हम अर्ली मॉनिंग उठते हैं तो आपने ली भी कुछ समय हम जरूर नि जारी है कम तो होगी नहीं मुझे भी पता है तो बस उसी responsibility में अपने आप को strong बनाने के लिए उसमें और आगे बढ़ने के लिए मैं यह यह योगा है वो मैं करती हूं तो आज मैं यहां पर अभी जो कर रही हूं वो सरवांग आशन है वो कर रही हूं यह आधे मिनट से ल देगर के कर सकते हैं और कोई भी आशन यह प्रनायम जो है उसमें स्वासन के लिए जो है वो सबसे ज्यादा मायने रखता है उसका ध्यान हमें अच्छे से रखना चाहिए और कोई भी आशन के बाद शवा आशन जो है मतलब कि आराम करना आराम से हाथ पाउं को छोड़ कर काशूर मतलब सोना मतलब नेन से नहीं जरेश्ट करना बहुत जरिर होता है तो वैसे ही मैंने जर्वांग आशन को करने के बाद मै ने रेश्ट करके तब इसको कि आप इसको और सर्वाणग आशन कर ने से बहुし बिभू May kindness to Corporal P dapat opened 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 agnapली Одय आच को और भी त まा में तो फोवैलित की बीमारी जो है वो ऑने सरवांग आशन से हम छ्रीज कर सकते हैं अगरम जो एलिग कर तेंच पि ग्लेंड रॉंज सभाता है तो कि ऐस घंटागोर पर सकते और हमने काठ एक रांधा आजाता तो अमारे पारविश Об School कर सकते हैं एक स्थरेयज से वयाम करते हैं तो यह हमारी जो शरीर को है बहुत तरीके से फाइदा देती है जो बहुत जरूरी है ज्यादा अगर आपके पास टाइम नहीं है घंटे भी नहीं है तो आधे खंटे भी अपने आपको जरूर टाइम लेना चाहिए और जो भी एक्सराइज आपके लिए कंफर जरूर से जरूर की ओर होगी और गैस का दवा डेली मॉर्निंग में खाने से बेटर है कि एक्सराइस को किया जाए इसे गैस के साथ साथ दूसरी बीमारीया भी क्लियर हो जाए कि मारी चर्वियां भी कम होने लगेंगी हमारी फ्लेक्सिबिलिटी जो है वो दीर दीर बुरा जाएगी मेरा हमारा बॉड़ी जो है बैंड नी हो पाता तो बैंड होना भी स्टार्ट कर देगा और हम किसी भी तरह से जूख सकते हैं तो इसे जो है कभी-कभी मसल्स में प्रॉब्लम आने लगती है वो भी नहीं होगी और साड़े जब एक्सराइस कंप्रीट हो जाते है जितने भी वयाम, आसन, परनायम सब कंप्रीट हो जाते हैं उसके बाद ये आसन करने से पीठ में अगर कोई दिक्कत रहती है तो उसे भी आराम मिलती है लेकिन सबसे पहले में एक बात जरूर बोलूँगी डॉक्टर से जरूर अपनी सलाह लें उसके बाद ही कोई एक्सर सारे एक्सराइज हमारे लिए नहीं होते हैं अगर हमारा किसी भी प्रकार का सरजरी है या कोई किसी भी प्रकार की फिजिकली कोई प्रॉब्लम है या कोई बीमारी है तो जरूर से जरूर परे डॉक्टर से कॉंटेक्ट करें और उनके कहे के अनुसार ही एक्सराइज को य जो है वो सब ही कोई कर सकते हैं तो पुछ ना हो तो एट लिस्ट बैट करके 10 निट अनुलों भी कर लिया जाए तो वो कभी काफी फाइदे देते हैं और अभी जो समय चल रहा है इसमे तो ज्यादा ही फाइदा देता है अभी जो मैं पाउं के एक्सराइस कर रहीं इसे तो हमको प्रॉफित मिलती है फिर चड़विया भी चारव होती है इसे बच्ची होने में दीकत हो तो वह हो जाती है जब प्रिएट सही रहेंगे तो बच्ची होने में दीकत तो ऐसे ही नहीं होगी और यहां पे फिर में देखिए विस्राम कर रही हूं मतलब की शवा आशन कर यह आसन करना बहुत जरूरी हर एक वयम के बाद इस आसन को करना बहुत जरूरी इस ते हमें एनरजी मिलती है और आपका कोई भी exercise complete हो जाए या प्रणायम, sorry, आसन complete हो जाए तो उठने के वक्त, उठने के वक्त जो है, आप side हो करके उठना चाहिए, कभी भी direct जीधा नहीं उठना चाहिए.